नमस्कार, आज हम एक केस स्टडी लेके आपके पास आए हैं। केस स्टडी साउथ फेसिंग घर का। हमारे जो वास्तु है इसमें हम साउथ फेसिंग घर को बहुत अच्छा मानते हैं। According to us south facing घर जो बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, बहुत पूंजीपति होते हैं, उनके घर होते हैं, और ये फैक्ट है, मैंने देखे हैं, होते हैं। ये जो मेरे क्लाइंट थे, इनका भी घर जब मैंने देखा तो ये भी, ये वैसे ये गवर्नमेंट जॉब में थे और बहुत बड़े पोस्ट पे थे, बट जब ये मेरे पास आए थे तब इनके पास ऐसा था कि इनके ऊपर कर्जे का लोन का लोन काफ़ी ज़्यादा चढ़ा हुआ था, बहुत ज़्यादा कर्जे इनके सर के ऊपर चढ़े हुए थे, ऐसा था। तो ये मेरे पास आए और इनको एक कंप्लीट पूरा वास्तु करवाना था, क्योंकि ये साउथ इंडिया से थे, तो इन्होंने वैसे ही पहले ही अपना घर वास्तु अनुमत बनाया था, बट जिन्होंने भी बनाया था, आ, मैं कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए हम सब एक ही फील्ड के हैं और जो व्यक्ति जिन्होंने भी बनाया था, जिन्होंने भी इनका घर प्लान किया हुआ था, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की तो ठीक ही थी, बट हुआ ये था इनके साथ गड़बड़ कि एंट्रेंस जब इनको मार्क करना था वहां पे ये मार्क आ गए। वो जो वास्तुशास्त्री थे उन्होंने वो जो सिंपल जो एक फॉर्मूला जो जिसके बारे में मैं भी कहता हूं कि एक्यूरेट मैप होना चाहिए, जो सेंटर पॉइंट है, जो ब्रह्म स्थान है, वो एग्जैक्ट होना चाहिए। वो ऐसा नहीं कि आपने चौकोन जो मैप देखा है, वो जो रेक्टेंगल प्लॉट या स्क्वायर प्लॉट पे जो क्रॉस करके बनाते हैं, वैसा नहीं। इन्होंने एक ही गलती की थी जिन्होंने इनका प्लान बनाया था, बहुत छोटी सी गलती थी। ये जो छोटा सा एक एल शेप बना हुआ था ना, इन्होंने इस चीज को ये एक्सटेंड पकड़ लिया था, ये वाला यहाँ से इन्होंने इस एरो को मैच किया, यहाँ से इन्होंने इस एरो को मैच किया। और जो सेंटर पॉइंट आया वो इनका यहाँ कहीं पे आया, जिस कारण इनकी जो एंट्रेंस उस वास्तु शास्त्री के हिसाब से जो बनी थी एंट्रेंस वो एस फोर की बनी थी। सही भी है उनके, उनको जैसा बताया गया, जो नॉर्मली बताया जाता है ना, वो उसके हिसाब से अगर आप करेंगे तो इनका ड्राइंग एस फोर ही आएगा। मेरे पास भी उन्होंने जो मैप लाया वो ग्रिडेड मैप ही था, कुछ इसी तरह का ही ग्रिडेड मैप था, उन्होंने बताया भी, और साथ में अपने वास्तुशास्त्री को भी लेके आ गए थे मेरे पास। जब मैंने थोड़ा सा ये किया तो क्योंकि उन्होंने काफ़ी फीस ली हुई थी तो वो मेरे पास लेके आ गए थे। तो मैंने जब देखा, मैंने उनसे बात की, चर्चा की, तो उन्होंने एक ही बार में मुझे बता दिया कि क्योंकि ये एरिया थोड़ा सा ऐसा है, छोटा सा पार्ट है, तो मैंने इसको इस तरह से एंगल किया और इधर से इधर ऐसे ऐसे क्रॉस लगाया और बस मान लिया। तो ये प्रॉब्लम आई उनके पास, उनको सेंटर पॉइंट ठीक से निकालते नहीं बना, बस यही पे गड़बड़ हो गई। तो मैंने उनसे कुछ नहीं कहा, मैंने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, आपने, आपको जितना समझ में आया आपने उसके हिसाब से किया है, अब मैं थोड़ा सा अपने हिसाब से अगर आप परमिशन देंगे तो मैं अपने हिसाब से कर लूँगा। थोड़ा सा मैं, बहुत छोटी सी प्रॉब्लम होगी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं हो सकती, क्योंकि आपने जो किया है, आपने वास्तु के हिसाब से जो जो चीज़ें की है वो ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, बट कहीं पे तो आपने मिस्टेक किया होगा ना। तो उन्होंने भी कहा नहीं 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 जी, आप देखिए अपने हिसाब से, आप देखिए कि कहाँ पे आपने मिस्टेक, मैंने मिस्टेक की हुई है, आप थोड़ा सा चेक कीजिए उसको, आप अपने हिसाब से देखिए, थोड़ा सा मुझे सेट करके ओके करके दीजिए। क्लाइंट से भी मैंने परमिशन ली और जो वास्तुशास्त्री आए थे उनको, उनसे भी मैंने बातचीत करके उनसे भी मैंने परमिशन ली कि देखिए जनरली हमारे में ये है कि हम जो ये मेरी मेरी मैं इस चीज़ को फॉलो करता हूँ कि अगर कोई सामने वाला जो वास्तुशास्त्री पहले से ही अप, अपना वास्तुशास्त्री रखता है, मैं उसके केस में मैं इंटरफेयर नहीं करता, बिल्कुल नहीं करता, जब तक वो उनका वास्तुशास्त्री जब तक मुझे परमिशन नहीं देगा तब तक मैं इंटरफेयर नहीं करता। तो यहाँ पे उनके वास्तुशास्त्री ने भी मुझे परमिशन दी हुई थी, क्योंकि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पैसे लिए हुए थे, उनको भी थोड़ा सा ये था कि अरे कैसे हो गया, ये चीज़ें कैसे हो गई करके। और मुझे तो क्योंकि बहुत छोटा सा ही प्रॉब्लम था, मुझे दिख रहा था, तो मैंने उनसे बातचीत की और उनका परमिशन लिया, उन्होंने दिया। तो मैंने बड़े सिंपल तरीके से जब मैंने सेंटर पॉइंट इसका निकाला एग्जैक्टली ऑटोकैड पे, तो मुझे दो सेकंड में दिख गया कि इनका एस फाइव का एंट्रेंस जो उनके घर में कर्जा बढ़ा था, कर्जे का जो समस्या था, ये जो एस फाइव की एंट्रेंसेस है ना, ये ये देती है। और इनका एस फोर का भी थोड़ा सा पार्ट था। तो मैंने क्या किया, एस फाइव के एंट्रेंस में ना मैंने ट्रीटमेंट कर दी। ओके, और क्योंकि न्यूक्लियर फैमिली थी, इनका अपने परिजनों से भी बहुत अच्छा नहीं बनता था, बच्चे का भी पढ़ाई में थोड़ा सा दिक्कत था। अब जिन्होंने बेसिक किया हुआ था, जो उनके वास्तुशास्त्री जो थे, उन्होंने बेसिक की भी पढ़ाई की थी, देवता भी पढ़ाई की थी, बट बहुत ज़्यादा जितना मुझे समझ में आया कि बहुत डीप में जाने के बाद भी वो बहुत ज़्यादा, क्योंकि पहले ही बेस में ही उनका गड़बड़ हो गया था, तो वो उन्होंने ये कट पोर्शन का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट नहीं किया हुआ था। बट हाँ, उन्होंने जितना किया हुआ था उसके हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया हुआ था, ऐसा नहीं कि उन्होंने ख़राब काम किया हुआ था, बट हो जाता है कभी कभार कि गलतियाँ होती हैं ना, थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत हो जाती है, हर किसी से होती है, मुझसे होती है, सामने वाले से, आपसे भी हुई होगी। तो उनसे समझ फेड का था, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने लिया हुआ था, इसमें भी उन, आगे भी उनका एक दो काम उन्होंने किया हुआ था और वो भी अच्छे ही किए हुए थे, कोई बुरा नहीं किया हुआ था। बट प्रॉब्लम यही पे आई कि उन्होंने ये जो कट का ट्रीटमेंट है ना, यहाँ पे उन्होंने चूक कर दी, और कुछ कुछ जगह और भी है वहाँ पे उन्होंने चूक कर दी, वो हम डिस्कस करेंगे आगे। तो ये है, ये एक छोटा सा हमने यहाँ पे ट्रीटमेंट कर पाया, एस फोर के एंट्रेंस को हमने ट्रीट किया, और एस फोर के एंट्रेंस को जैसे ही हमने ट्रीट किया, उनको रिजल्ट आना शुरू हो गया, उनके काम ओके हो गए। कर्जे जो थे तीन महीने बाद धीरे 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 उनके क्लियर भी हो गए, क्योंकि मेन एंट्रेंस है ना, इफेक्ट दिखाता है, बहुत जल्दी दिखाता है मेन एंट्रेंस। याद रखिएगा, जो मेन एंट्रेंस है वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट दिखाता है और बहुत जल्दी भी उसके ट्रीटमेंट करने से बहुत जल्दी भी वो ठीक हो जाता है। पॉजिटिव है तो वो बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाएगा, नेगेटिव है तो बहुत ख़राब वो रिजल्ट दिखाएगा, और इसके रिजल्ट बहुत जल्दी दिखने शुरू हो जाते हैं।
ठीक है, तो इसके बाद मैंने और भी छोटे-छोटे कुछ ट्रीटमेंट किए थे, बट फिलहाल मैं अभी आपको ये दिखा दूं। उनके उनके घर में मैंने यहाँ पे क्रीम कलर करवाया। ये जो कट पोर्शन है ना, यहाँ पे आपका ये जो कट पोर्शन दिख रहा है साउथ वेस्ट और वेस्ट साउथ वेस्ट में, ये आपने देखा साउथ वेस्ट और वेस्ट साउथ वेस्ट में कट पोर्शन दिखा। यहाँ पे हमने क्रीम कलर करवाया और कुछ देवता इंसर्ट करवाए बार चार्ट के अनुसार जो हमें दिखा। जो देवताओं में कुछ देवता तो आपको यहीं पे ही दिख रहे होंगे जो पितृ हैं, क्योंकि उनकी वो न्यूक्लियर अलग से रहते थे, छोटे से कमरे पे, छोटा सा घर था। और ये जो है मैंने उनको कहा कि आप बहुत अच्छा, अगर आप बना ही रहे तो बहुत अच्छा घर आप देख लीजिए या बनवा लीजिए। ज़मीनें थी, बहुत पैसे वाले भी थे ये, ऐसा नहीं कि रिच नहीं थे, रिच थे, बट इनको छोटे से घर में ही पसंद आ रहा था। रीज़न कि ये ज़मीन, उनका कहना था ये ज़मीन उनको सूट करती है। जब से वो इस घर में आए, जब से उन्होंने ये ज़मीन खरीदी, जब से उन्होंने ज़मीन खरीद के ये घर बनाया, घर में प्रवेश किए, तब से उनका काम बहुत अच्छा चल रहा है। बहुत मतलब बहुत ही। ऑफिस में प्रमोशन हुए उनके, बच्चों को कोई दिक्कत नहीं हुई, सबको फैमिली में सारी चीज़ें जो पहले काफ़ी बिगड़ी हुई थी, इवन जो परिवारजनों के साथ जो उनके संबंध जो थे वो जो बिगड़े हुए थे वो भी काफ़ी अच्छे सुधर गए। अच्छा चलिए ठीक है, तो एक मैं रफली मैं एक छोटा सा केस स्टडी आपको इसमें बता देता हूँ। देखिए शक्ति चक्र यहाँ पे लगा हुआ है आपके सामने, सारी दिशाएं देखिए, साउथ है आपके सामने, मैं स्टार्टिंग में दिखा देता हूँ, नॉर्थ है, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट है, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, ऐसे करके जो हमारे सोलह दिशाओं के हैं, ये शक्ति चक्र ये बना हुआ है। मैप पे आपको दिख रहा होगा, ग्राउंड फ्लोर है, ये ग्राउंड फ्लोर लिखा हुआ है, फर्स्ट फ्लोर भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, ये ग्राउंड फ्लोर है। ये ये जो आपको यहाँ पे जो जो 3D मैप दिख रहा है ना, ये एक जन इन जनरल मैंने बनवाया है। मतलब एक आप कह सकते हैं एक डेमो दिखाने के लिए, समझाने के लिए। व्यक्ति कई बार होता है ना, हम क्या करते हैं, एक जनरल वास्तुशास्त्री जनरल नहीं कहूँगा, प्रोफेशनल भी सब सब इस तरह से करते हैं कि एक एक मैप बना लेते हैं, उसको ग्रीड कर देते हैं और सामने वाले को बता देते हैं आप इस जगह पे ऐसे ऐसे रखिए, इस जगह पे ऐसे ऐसे रखिए। बट हर ज़रूरी नहीं कि हर कोई एकदम परफेक्ट हो, ये तो छोटा घर है तो फिर भी समझ में आ जाएगा, हर किसी को एकदम परफेक्टली एक्यूरेटली समझ में आए ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो हम क्या करते हैं, इस तरह से मैप भी बना देते हैं और उनको बता भी देते हैं कि आप इस जगह पे, इस पर्टिकुलर इसी जगह पे ये चीज़ लगाइए और इतने डिस्टेंस में लगाइए, इतना एरिया उसका कवर होना चाहिए, ऐसे करके हम बता देते हैं। तो ये डाइनिंग रूम उनका, यहाँ पे हमने एंट्रेंस का ट्रीटमेंट किया। ये आपका एस फाइव का एंट्रेंस यहाँ तक आ रहा था, यहाँ से लेके यहाँ यहाँ तक का आ रहा था। तो यहाँ पे हमने एस फाइव का ट्रीटमेंट किया और यहाँ पे हमने उनको उनकी कुंडली के बेस पे, उनके कुंडली में सूर्य जो है ना वो 120 का हीट दे रहा था और वो गवर्नमेंट सेक्टर में भी थे। तो सन को मैंने ईस्ट डायरेक्शन में इस्टेब्लिश किया और उनको बताया कि आप सूर्य के इस मंत्र का जाप कीजिए यहाँ पे खड़े होके। जब भी आप घर से निकलने वाले रहेंगे तो आप पहले इस मंत्र का जाप कीजिएगा निकलने से पहले। ऊपर में भी मैंने फर्स्ट फ्लोर में उनका जहाँ वो जस्ट ऐसे ही बैठ के बुक पढ़ते थे उस जगह पे भी मैंने करवाया वेस्ट में, वो भी मैं बताऊंगा आपको एक एक करके। बट मैं नीचे बताऊं तो किचन के यहाँ पे ईस्ट में नीचे, किचन के यहाँ ईस्ट में मैंने सूर्य देव का एक जो आपका ब्रास का आता है एक सूर्यदेव मैंने लगवाया और कहा कि आप यहाँ पे उनकी इस मंत्र से स्तुति कीजिएगा। ये स्पेसिफिक मैंने उनके लिए ही बताया है ना। अब आगे बढ़ते हैं। ये उनका किचन था। यहाँ पे मैंने ग्रीन स्लैब लगवाया। इतना ग्रीन ये आपको ऐसे ही दिख रहा है, बट ये एक्चुअली में इतना ग्रीन नहीं है, ये बड़ौदा ग्रीन करके पत्थर आता है आपका, तो वो मैं, मैंने वहाँ पे लगवाया। और यहाँ पे मैंने हल्का पिंक कलर करवाया, इतना जितना यहाँ पे दिख रहा है इससे भी लाइट था, लाइट पिंक कलर करवाया।
हालांकि उन जो उनके जो वास्तुशास्त्री जो जिनको उन्होंने पहले हायर किया हुआ था, उन्होंने एक चीज़ की थी, उन्होंने एक चीज़ किया हुआ था यहाँ पे कि उन्होंने ना ये आपका जो ब्लैक स्लैब था यहाँ पे, जो ब्लैक कलर का स्लैब था, उसके बजाय उन्होंने येलो कलर का स्लैब लगवाया था। उसका रीज़न भी मैं बता देता हूँ। शायद उसका रीज़न ये था, उसका रीज़न ये था कि यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे अगर आप देखेंगे, क्योंकि ये साउथ वेस्ट कटा हुआ है और साउथ ईस्ट यहाँ पे उनका ये साउथ साउथ ईस्ट जो बड़ा हुआ है, है ना, साउथ साउथ ईस्ट जो है उनका बड़ा हुआ है, तो शायद मे बी इसी कारण उन्होंने ये चीज़ करवाया। बट मैंने जैसे ही यहाँ पे उनका ग्रीन कलर का ये करवाया और एकदम लाइट पिंक कलर का मैंने पेंट करवाया उनके घर पे, तो वहाँ पे जो बच्चे का जो हेल्थ का इशू था, उनके बच्चे का हेल्थ का इशू चल रहा था, आए दिन कुछ ना कुछ हल्का फुल्का हल्का फुल्का, बहुत ज़्यादा नहीं था क्योंकि घर उनका ऑलमोस्ट बैलेंस था। और सबसे अच्छी बात जो मुझे इस क्लाइंट की लगी, इन्होंने स्टोर अपने यहाँ पे जमा नहीं किया। इनको स्टोर बिल्कुल भी पसंद नहीं, जो भी था बड़ा सिस्टमेटिक था, डस्टबिन मतलब फिक्स डस्टबिन था, घर के बाहर था, और एक दो जो घर के अंदर थे बाथरूम के आसपास थे, बाथरूम टॉयलेट के आसपास थे, वो लिमिटेड थे, और वो डेली वो क्लटर को क्लीन किया जाता था डेली। तो मतलब इनका घर एकदम बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन थे। और मैंने ऐसे देखे हैं, मेरे केस स्टडी में मैंने देखा है जिन्होंने वास्तु नहीं करवाया है और उनके घर जो है क्लटर फ्री रहते हैं, डस्टबिन उनके घर में सारी चीज़ें जो डस्टबिन वगैरह जो है एकदम साफ सुथरे, कहने का अर्थ है कि एकदम पूरे सिस्टमेटिक सारी चीज़ें रहती हैं और जाले वगैरह नहीं पड़े हुए रहते हैं। उनके घर में वास्तु धीरे धीरे बैलेंस होना शुरू हो जाता है कहीं ना कहीं से, क्योंकि नेगेटिविटी कम होनी शुरू हो जाती है ना, इसलिए। ओके, ये चीज़ें मैंने करवाई।
अच्छा, इनके बेडरूम में यहाँ पे उन्होंने लाइट ब्लू कलर करवाया था, तो मैंने यहाँ पे वाइट कलर करवाया। लाइट ब्लू कलर शायद अगेन उन्होंने ये थ्योरी अपनाई होगी बार चार्ट के बेस पे कि नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट काफ़ी बड़ा हुआ है तो अगर लाइट ब्लू कलर रहेगा तो ओके है, ठीक है, और नॉर्थ वेस्ट भी ठीक है, वो लाइट ब्लू कलर रहेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा, ओके ही रहेगा। बट मैंने जब मैंने अपने हिसाब से जब मैंने ये पाया कि जब मैंने नॉर्थ वेस्ट यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में मैंने वाइट कलर करवाया, इवन मैंने टॉयलेट में भी वाइट कलर करवाया उनके जो बाथरूम में, ओके लाइट यहाँ पे नहीं है इस कारण आपको नहीं दिखेगा, बट यहाँ पे भी मैंने वाइट कलर करवाया था। यहाँ पे जब मैंने वाइट कलर करवाया ना, तो मैंने पाया कि इनके कस्टमर्स, कस्टमर्स मीन्स मैं कस्टमर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, बट इनके ऑफिस में भी तो कुछ लोग आते होंगे ना, जो इनसे कुछ ना कुछ काम करवाना रहता है या कुछ ना कुछ रहता है, तो उनके साथ जो पहले क्या होता था कि कुछ ज़्यादा ही इन, क्योंकि ये इनका काम काफ़ी अच्छा था तो इनको कुछ ज़्यादा ही उस चीज़ में घसीटा जाता था और इनको कहा जाता था आप हमारा काम कीजिए, कैसे भी कीजिए, कैसे भी कीजिए, तो इनके ऊपर प्रेशर बन जाता था। बट अब वाइट कलर करवाने पे हुआ ये कि इनको इनके क्लाइंट सपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं और ये जो कह दें, ये जो कह दें, ये क्लाइंट जो कह दें उसको ये लोग मान के चुपचाप चले जाते हैं। ऐसा था। अगर उनको ना कहना है तो इन लोग ना को भी सुन लेंगे, कोई प्रेशर नहीं बनाते थे इनके ऊपर। इससे इनका जो मेन काम था गवर्नमेंट के अंदर, जो मतलब इनका जो ऑफिस में जो रोल ये प्ले कर रहे थे उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता था और ये ईमानदारी से अच्छे से अपना काम कर लेते थे। व्यक्ति बहुत ईमानदार थे और ईमानदार व्यक्ति लोग के ऊपर ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, ये आपको भी पता है। ठीक है, अब हम थोड़ा सेकंड फ्लोर पे चलते हैं, है ना, फर्स्ट फ्लोर पे, सॉरी फर्स्ट फ्लोर पे। ओके, फर्स्ट फ्लोर पे भी मैंने इस जगह पे क्रीम कलर करवाया है। और यहाँ पे तिरुपति बालाजी की वेस्ट में वेस्ट डायरेक्शन आएगा आपका, ये वेस्ट है, देखेंगे वेस्ट डायरेक्शन में मैंने तिरुपति बालाजी की एक फोटो लगवाई और कहा कि विष्णु सहस्त्र नाम ये है, विष्णु सहस्त्र नाम ये वाली, कि विष्णु सहस्त्र नाम जाएंगे तो बहुत लंबी हो जाती थी, ये नारद जी द्वारा रचित है। तो ये वाली जो पंद्रह आपके इसके हैं श्लोक्स के हैं, तो वो मैंने इनको रिकमेंड की। ये काफ़ी जल्दी हो जाते हैं। अगर मैंने उनको कहा अगर आप शाम को आके अगर थोड़ा सा अगर हो सके तो थोड़ा सा अगर जब भी आप ये उन ये यहाँ पे इनको किताबें पढ़ना काफ़ी पसंद था। इस जगह पे इस जगह पे वो किताबें पढ़ते थे, उनको काफ़ी पसंद था। तो जगह भी अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, वेस्ट साउथ वेस्ट का जोन है। तो वो जब किताबें यहाँ पे पढ़ते थे ना तो उनको बहुत मतलब बहुत अच्छा आनंद मिलता था। और उनको लाभ प्राप्ति के लिए मैंने ये यहाँ पे नारायण जी की जो तिरुपति बालाजी की यहाँ पे फोटो लगवाई और उनको मंत्र का पाठ करने को कहा। अच्छा, एक और एक बात बता दूं मैं आपको, ये जो तिरुपति बालाजी की जो फोटो मैंने लगवाई ना, वो बताऊं मैंने क्यों लगवाई? उनके जो इष्ट देव हैं, इष्ट देव कौन? जो पंचम भाव, पंचम भाव फिफ्थ हाउस, देखिए गौर कीजिएगा, फिफ्थ हाउस, फिफ्थ हाउस को देख के स्पेसिफिक है कि फिफ्थ हाउस को देख के ही आप पंचम किसी व्यक्ति को मंत्र देंगे। किसी व्यक्ति के जो इष्ट देव होते हैं वो फिफ्थ हाउस से देखे जाते हैं। पांच नौ, पांच नौ, एक पांच नौ, एक पांच नौ, फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस। थोड़ा सा Astrology में जा रहा हूं। First house self, fifth house मौज मस्ती बच्चे का, और आपके इष्ट देव का भी, और नाइन्थ हाउस आपके गुरु का। ठीक है, तो फिफ्थ हाउस को देख के ही मंत्र दिया जाता है, तो उससे लाभ भी होता है, उससे हेल्थ भी अच्छी रहती है। आपके ऊपर कोई भी संकट आने वाला रहता है, कोई भी संकट, वो फिफ्थ हाउस का मंत्र ही दूर करता है। तो उनके फिफ्थ हाउस में नारायण सूर्यदेव की कृपा भी थी, नारायण की कृपा भी थी, नारायण की कृपा थी, गुरु की कृपा थी। तो मैंने यहाँ पे तिरुपति बालाजी की फोटो लगवाई और मंत्र पाठ करने को कहा। नीचे भी आप देखेंगे कि ईस्ट में, उस डायरेक्शन में देखिएगा, ईस्ट में मैंने सूर्यदेव की भी ब्रास की वो जो हमारा जो स्कल्पचर आता है वो मैंने लगवाया ना वहाँ पे, ब्रास का लगवाया था। ठीक वैसे ही वेस्ट में लाभ के जोन पे मैंने तिरुपति बालाजी की लगवाई, मैंने एक्टिवेट किया इनको। ये उनके बच्चे का कमरा था नॉर्थ में, अट्रैक्शन का जोन है ना। अच्छा, टॉयलेट भी आप देखेंगे तो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में बना हुआ है। सीट सीट ये लगी हुई है डब्ल्यू सेवन में, है ना। बेड भी ओके था, ईस्ट फेसिंग थी। ओके, ये उनका पूजा घर था। यहाँ पे ब्लू कलर, मुझे बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करवाने पड़े, बट मैंने एस्ट्रो के बेस पे और कुछ आपके उसके बेस पे मैंने चेंजेस करवाए थे। अच्छा, एस्ट्रो के बेस पे आया तो मैं कुछ आपको बताऊंगा, ज़रूर बताऊंगा अभी। ये उनका मास्टर बेडरूम था, है ना। यहाँ पे भी मैंने जब देखा, देखिए एग्जैक्टली पता चल गया, ऊपर का जब हमने ग्रिड किया ना तो देखिए एस फोर और थोड़ा सा एस फाइव का भी एंट्री आ रहा है। आप देखेंगे गौर से, एस फोर का मैक्सिमम, एस फाइव का थोड़ा सा। यहाँ पे शायद उन्होंने थोड़ी सी मिस्टेक की है या जो भी किया है, क्योंकि ऊपर को अगर वो रेक्टेंगल बेस पे कर रहे हैं तो ऐसा आ रहा है, तो नीचे भी नहीं तो उन्होंने कुछ इसी तरह से किया होगा, तो एस फाइव का तो आने का कोई चांस नहीं था। तो एस फाइव अगर उन्होंने उस तरह से किया था तो एस फाइव भी हुआ था, तो उन्होंने शायद ग्रीडिंग में भी थोड़ा सा मिस्टेक किया हुआ था, उनका सिर्फ एस्ट्रो का था, खैर जो भी था कोई दिक्कत नहीं है उससे। तो हमने इसको भी ट्रीट किया, यहाँ पे भी थोड़ा सा एस फाइव का जितना आ रहा था पोर्शन हमने उसको ट्रीट किया। ओके, टॉयलेट में जब हम गए, ये उनका ड्रेस सेटअप उनका अलग क्लोसेट जो पोर्शन होता है, वार्डरोब क्लोसेट, ये वो वाला है है ना। ये उनका साउथ वेस्ट का जोन आ रहा था, साउथ वेस्ट में कुछ आपका यहाँ पे भी ये पड़ रहा था। तो मैं अभी आपको बताता हूँ, मैंने बाथरूम यहाँ पे देखा है ना, बाथरूम यहाँ पे देखा। ओके, यहाँ जो येलो कलर के जो टाइल्स टाइप के जो नहीं दिख रहे हैं, इसको येलो कलर एक्चुअली में येलो को हमने जो चेंजेस करवाए, यहाँ पे क्रीम कलर करवाया पूरा, यहाँ यह क्रीम कलर करवाया। और यहाँ पे हमने बहुत छोटे से चेंजेस करवाए, बहुत छोटे से चेंज। चेंज क्या छोटा सा कि इनका सीट जो था ना, सीट इनका यहाँ इस तरह से फेसिंग था, इस तरह से, मतलब यहाँ से ऐसे। तो हमने सीट की फेसिंग ऐसे करवाई। रीजन मैं बता दूंगा, वो वो भी सही था, कोई दिक्कत नहीं था, वो भी सही था अपने आप में, बट हमने क्यों ये वाला पोजीशन करवाया यहाँ पे, ये जो आपको दिख रहा है ये पोजीशन हमने क्यों करवाया, और ये जो था ना ये यहाँ कहीं पे था, शायद यहाँ कहीं पे था, यहाँ कहीं पे था, है ना। उसको हमने थोड़ा सा और शिफ्ट करवाया, यहाँ कहीं पे करवाया, यहाँ कहीं पे है, यहाँ कहीं पे है, आ, शायद यहाँ पे है, यहाँ पे थोड़ा सा वो गलत दिखा रहा है, ये यहाँ कहीं पे होगा, है ना, ऐसे होगा, ऐसे इस तरीके से होगा या इस तरीके से होगा, मुझे याद नहीं है क्योंकि काफ़ी पुराना है ये, लगभग हाँ दो साल तो लगभग होने को ही आ रहे हैं, दो ढाई साल। तो ये पुराना मैप है। तो ये इस तरह से हमने यहाँ पे इस पे करवाया। रीज़न क्यों करवाया? एस्ट्रो के कारण। एस्ट्रो के कारण क्यों? जब हमने देखा कि राहु राहु उनके जो हमारे साउथ वेस्ट वाला जो राशि होती है ना, उस पे थर्टी डिग्री का एस्पेक्ट दे रहा था, ठीक है, सॉरी राहु भूल गया, केतु, केतु मुझे कुंडली बहुत ज़्यादा याद नहीं है, बट केतु, केतु ने, राहु या केतु होगा, दोनों वन एट्टी के थे, तो शायद उन दोनों में से किसी एक ने इनको थर्टी या सिक्सटी डिग्री का एस्पेक्ट दिया था, करेक्ट। और चंद्रमा का ना, चंद्रमा इसलिए मुझे याद है क्योंकि पानी मैंने यहाँ पे बैठा है, तो चंद्रमा का वन ट्वेंटी डिग्री का एस्पेक्ट था, यहाँ पे। तो खैर, इन्होंने जो ये घर भी खरीदा ना, ये माँ की कृपा से ही खरीदा इन्होंने। उनके बॉडी पे भी मैंने चंद्रमा को और सूर्य को सही जगह पे इस्टेब्लिश करवाया। तो उसके बाद से इनका और प्रोग्रेस होना शुरू हो गया। और अभी तो कोरोना में उनके आस पड़ोस वाले सब कोरोना से ग्रसित हुए, पर ये ओके हैं भगवान की कृपा से। और मैं ये कामना भी करता हूँ कि ये स्वस्थ और स्वस्थ रहें, ये अपने परिवार के साथ सुखी रहे। खैर, सज्जन व्यक्ति हैं। चलिए, तो आज एक छोटा सा मैंने केस स्टडी आपसे शेयर किया, ये लाइव केस स्टडी। शायद यूट्यूब पे कोई ऐसा केस स्टडी आपको शायद ही दिखाता होगा या बताता होगा, ऐसा मैंने अभी तक तो नहीं देखा, शायद ही मैं शायद पहला हूँ। तो खैर, अगर आपको पसंद आए तो कमेंट कीजिएगा, मैं आगे ऐसा और भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।